Hey Bachcha Party, Namaskar, Adab, Sat Shri Akal and Game Show. Welcome to SSP, the finest and the easiest way to learn the concept, the channel and the place where you can feel the physics and then you realize that you are in ishq mohabbat with physics. जैसा कि आप लोगों से मैंने वादा किया है बच्चा कि आपके बोर्ड एग्जामिनेशन से पहले हम हर एक चैप्टर के इंपॉर्टेंट टेक्स्ट बुक के जो NUMERICALS है उसको आपको सिखाएंगे। मजा तभी आएगा बच्चा जब आप मेरे जो थ्योरी के लेक्चर्स हैं उनको अगर आप देख लोगे तो यहाँ NUMERICALS को समझने में और आसानी होगी। बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होता है अंडर रूट से बाहर कैसे निकालते हैं, कैलकुलेट कैसे करते हैं, डिवाइड कैसे करते हैं, और वो बच्चा जो सबसे लास्ट में पढ़ता है उसको तो ये सब आ ही नहीं पाता। लेकिन this is Darbar of Baba SSP where you can feel the physics and then you will be in love with this. So बने रहना बच्चा एंड लास्ट तक देखना। अगर आप चैनल पे नए हो बाबू तो जल्दी से be a part of this beautiful family. मैं इस चैप्टर के टॉप इंपॉर्टेंट NUMERICALS कराऊंगा बच्चा, एंड मैंने NCERT का जो पूरा सोल्यूशन है ऑलरेडी चैनल पर डाला हुआ है, तो वो बच्चे जो लगातार वीडियोस को चैनल पर देखते हैं उनको तो पता होगा, उन लोगों ने वीडियो कर रखा है, लेकिन वो बच्चे जो लास्ट लास्ट में देख रहे हैं उनको ये NUMERICALS जरूर करना चाहिए। यकीन मानिए इन NUMERICALS को करते हुए आपके CBSE board exam में अगर वैसे क्वेश्चंस बनते हैं तो आप डेफिनेटली उसको कर पाओगे। इसीलिए मेरा टारगेट है बच्चा कि आप ये पूरा वीडियो आसानी से लास्ट तक देखें। साथ ही साथ बाबू अगर आपकी प्रिपरेशन नहीं हो पा रही है ढंग से, आप यूट्यूब के माध्यम से नहीं कुछ समझ पा रहे हैं, तो 35 से 40 रिकॉर्डिंग सेशंस हमारा बैच अवेलेबल है, ZERO TO HERO Batch, जिसमें मैंने physics के हर एक चैप्टर के इंपॉर्टेंट numerical, डाउट, क्लैरिटी सब कुछ करा दिया है। बहुत ही मिनिमम फीस है, ये आपको मिलेगा मेरे एप्लीकेशन क्लास 24 पर। सिंपल आपको डाउनलोड करना है या स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर बच्चा आपको Call करना है। आज भी आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, मेरी लाइव क्लासेस मिलेगी। इनकेस अगर आप 2-3 दिन बाद ज्वाइन करते हैं तो रिकॉर्डिंग्स भी अवेलेबल होगा, बट ये गारंटेड है कि अगर यहाँ से आप पढ़ोगे हमारे एप्लीकेशन ZERO TO HERO Batch से तो आपको दुनिया की कोई ताकत फेल नहीं कर सकती, आपके अच्छे मार्क्स आने की फुल गारंटी है। ठीक है, चलो बच्चा तो स्टार्ट करते हैं। और ये पूरी टीम है बाबू लोग, अभिषेक सर है, छोटे भाई की तरह है, केमिस्ट्री बहुत अच्छा कराते हैं, पारुल मैम है, हमारे संजीत सर है, तो पूरी टीम है, मैथ्स के एक बहुत जबरदस्त फैकल्टी है, तो ये सब कुछ आपको हो जाएगा। आइए इस चैप्टर का सबसे पहला एग्जाम्पल जो मुझे लगा कि यार सबसे इंपॉर्टेंट है वो मैंने उठाया आपके टेक्स्ट बुक से। सवाल पढ़ते हैं। वो बच्चे जो कहते हैं हमसे numerical नहीं होता, वो तभी नहीं होता बच्चे लोग जब कॉन्सेप्ट को ढंग से सीखते नहीं हो। मैं पूरा कोशिश करूंगा, अपनी जान लगा दूंगा आपको सब सिखाने में, बस आप मुझे लास्ट तक सुनना, छोड़ के भागोगे तो फिर मजा नहीं आएगा। पूरा देखिए वीडियो को। A charged metallic sphere A is suspended by a nylon thread, ठीक है। Another charged metallic sphere B held by an insulating handle. तो ये देखिए हैंडल से इसको पकड़ा हुआ है, यहाँ पर एक स्फीयर है A और दूसरा जो है यहाँ पर B है जो कि एक इंसुलेटिंग हैंडल से इसको किसी ने पकड़ा हुआ है। ये बोला क्वेश्चन में। numerical करने का सबसे अच्छा तरीका होता है स्टेटमेंट को ढंग से पढ़िए। फिर कहता है कि, अ, B held by an insulating handle is brought close to a A such that the distance between their distance is 10 centimeter. इसको इस तरीके से पास में लाया गया है। जाहिर सी बात है कि जब दो ऑब्जेक्ट पर चार्ज होते हैं उनको पास लाया जाता है तो उनके बीच में फोर्स लगता है, शोन इन द फिगर आप देख सकते हैं। The resulting repulsion of A is noted and measuring the deflection of the shadow on the screen, sphere A and B are touched by uncharged sphere C and D respectively as shown in figure.
1.7 बी। देखो यहाँ पर बहुत इंटरेस्टिंग लाइन है। पहला क्या बोलता है कि the resulting repulsion of A is noted. तो पहले हम इनके बीच में रिजल्टेंट निकाल लेते हैं कि कितना फोर्स इसके ऊपर लग रहा है। अब इसके लिए हमें पता होना चाहिए कि चार्ज कितना है। तो charge metallic sphere is suspended by nylon thread, another charge metallic sphere, तो हमें पता नहीं ए और बी पे कितना है, तो हमने ए पर चार्ज मान लिया Q1, इस पे मान लिया चार्ज Q2। तो according to Coulomb's law formula कहता है K Q1 Q2 upon में आर का स्क्वायर। ये मेरा समीकरण नंबर एक है। शुरू में इतना रिपल्सन फोर्स इनके बीच में जनरेट हुआ क्योंकि दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव हैं। अच्छा, अब क्या कहता है, the resultant repulsion of A is noted. Okay, sphere A and B are touched by uncharged sphere C and D respectively as shown in figure B. मतलब A को C के पास लाया गया, ये देखिए लाया है यहाँ पर, ये A है, ये आपके C है, टेक्स्ट बुक में बना हुआ डायग्राम है, उसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो बेटा यहाँ पर कॉन्सेप्ट लगता है कि जब एक चार्ज्ड बॉडी किसी दूसरे अनचार्ज बॉडी के संपर्क में आती है तो चार्ज क्या होता है, इंड्यूस होता है दूसरे वाले में, और कितना इंड्यूस होता है तो उसका एक फॉर्मूला होता है, sum of the charges in the system divided by number of the body in the system. A और सी पे, ए पे कितना है नहीं पता, Q1, ए पे Q1 माना है, सी पे कितना है जीरो, तो Q1 plus zero सम हो गया, डिवाइड बाई कितने सिस्टम में लोग हैं, दो ही हैं ए और सी, डिवाइड बाई टू। तो अब आफ्टर सेपरेशन उन पर चार्ज हो जाएगा Q1 by two and Q1 by two again. So A पर बच्चों अब कितना हो गया, ए पर हो गया Q1 by two और सी पर कितना हो गया Q1 by two. आप ऐसे डायग्राम बना लीजिएगा, ए पे इतना और इस पर इतना। उसी तरह से बी को भी अनटच्ड, सॉरी बी को भी जो है डी के संपर्क में लाए हैं, तो अब बी और डी पर कितना हो जाएगा Q2 by two और इस पर भी कितना Q2 by two, क्योंकि ऑलरेडी बी पर कितना था Q2 था। ओके चलिए बढ़िया सर, यहाँ तक फील आ गया, आनंद की अनुभूति आया, लगा भौतिक विज्ञान ही जीवन है। अब आपसे क्या कहता है बच्चा, जरा हम पढ़ते हैं कि and then removed and B is brought closer to A to distance of five centimetre. मतलब अब ए और बी को पांच सेंटीमीटर यानी आर बाई टू दूरी पर लाया गया, ठीक है। तो आपसे बोलता है what is the expected repulsion A on the basis of Coulomb's law. Come on, नया फोर्स हमें भी नहीं पता, तो F dash is equal to K, A पर आ गया Q one by two, B पर आ गया Q two by two, distance R by two है यानी आर स्क्वायर बाई फोर। बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, आर बाई टू को स्क्वायर करने में आर स्क्वायर ही लिखते हैं, वो गलत हो जाता है। It is not R square, R का आर के जगह पर बच्चा आर बाई टू है, इसलिए आर बाई टू का होल स्क्वायर आएगा। So it is going to be R square by four, तो आर स्क्वायर बाई फोर ये देखिए कट गया, तो ये सब कुछ जो है बच्चा कट जाएगा, तो आपका answer K Q one Q two upon में आर स्क्वायर होगा, जो कि ओरिजिनल वैल्यू ऑफ एफ है। हो गया खत्म। ऐसे क्वेश्चन board exam बहुत पूछती है। अब इसे रटो मत, यहाँ सीखने वाली चीज क्या है? सीखने वाली चीज ये है कि ऐसा कोई क्वेश्चन आया जिसमें हम एक चार्ज्ड बॉडी को किसी अनचार्ज के साथ लाते हैं संपर्क में, तो क्या होता है? Sum of the charges divided by number of body. Notebook में लिखें, और प्लीज कमेंट करें जो बच्चा लिखता है, जो ट्रू एसएसपी है, सच्चा विद्यार्थी अपने गुरुजी की बात मानेगा, बाबा एसएसपी की बात मानेगा और वो लिखेगा। यस बाबा हमने लिखा, लिखा, याद हुआ, रटना नहीं है बच्चा, समझोगे तो physics के साथ प्यार हो जाएगा, ये बाबा की गारंटी है। इतने सालों से पढ़ा रहा हूं, एक ही चीज बोलता हूं, रटो मत, समझो, ठीक है। चलो तो अब इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आएगा, मुझे पूरा भरोसा मेरा Bachha party कर डालेगा। आजा मेरे लाल, अब 1.5 सिखाता हूं, ये भी इंपॉर्टेंट है। जितने क्वेश्चन कराऊंगा सब इंपॉर्टेंट है, इन्हीं को करके जाओगे तो भी आपके एग्जाम में नैया पार हो जाएगी। इससे रिलेटेड आपको हिम्मत मिल जाएगा, सवाल आएंगे तो हो जाएगा। Consider three charges Q1, Q2 and Q3 each equal to Q at the vertices of an equilateral triangle. ये देखिए ऐसा एक इक्विलेटरल ट्रायंगल आपके टेक्स्ट बुक का डायग्राम है, यहाँ बना थोड़ा ब्लर इसलिए हो गया because हमने उसको डाउनलोड किया है। और इस पर CHARGES क्या है, Q1, Q2 और Q3, correct. Equilateral triangle है मतलब साइड L है। What is the force on charge capital Q placed at the centroid of the triangle as shown in the figure? अब यहां पर ना बेटा एक कैपिटल Q charge है, सेंट्रोइड है, इसका मतलब ये वाली डिस्टेंस अगर R है तो ये डिस्टेंस भी R है और ये डिस्टेंस भी R है। हमको इसके ऊपर नेट फोर्स निकालना है। अब यहां पर एक लॉ काम करता है जिसको लॉ ऑफ कहते हैं सुपरपोजिशन प्रिंसिपल। सुपरपोजिशन प्रिंसिपल क्या कहता है? सिस्टम में दो से ज्यादा CHARGES हो, कम ऑन ध्यान से सुनिए, सिस्टम में दो से ज्यादा CHARGES हो तो हम ये नियम का उपयोग करेंगे। अब नियम का डेफिनेशन याद नहीं करना होता, नियम को समझना होता है। सिंपल है, एक स्कूल में चार विद्यार्थी हैं, एक सन की टीचर आया बढ़िया सा मस्त बाबा एसएसपी के जैसा, बोला इसको पकड़ के मारो, तो सारे बच्चे मारेंगे खुशी में कि अबे यार एक मारा है तो मैं भी मारूंगा। वही चीज यहाँ पे भी है। अगर मैं इसका नाम दे दूं 4, तो आप लिखेंगे कि F four is equal to F four one plus F four two plus F four three, yes और नो, सॉरी फोर थ्री। क्या पढ़ेंगे इसको? 4 पर 1 के द्वारा फोर्स, 4 पर 2 के द्वारा, 4 पर 3 के द्वारा। अंग्रेजी में कहते हैं force acting on 4 by 1, acting on 4 by 2, acting on 4 by 3, और ये सारा का सारा वेक्टर होता है। बस यही कॉन्सेप्ट है। अब इसमें थोड़ी सी कैलकुलेशन है, बढ़िया से मैथ्स है। देखो अगर मैं यहां पर बच्चा 4 पर इसके थ्रू फोर्स लगाऊं तो इसका डायरेक्शन कहां जाएगा, नीचे की तरफ जाएगा, करेक्ट है ना। तो हम लिखेंगे F four one is equal to K Q one and then capital Q upon में डिस्टेंस कितना है बच्चा, आर स्क्वायर। क्या Q one Q two Q three each equal to Q है, है ना। ये क्यू वन क्यू टू, तो यहाँ पर क्यू समझ लीजिए, ये नहीं है, ये देखो ये भी क्यू है, क्वेश्चन में ही बोल रहा है, ये भी क्यू है और ये भी क्यू है। ओके, तो मुझे यहाँ पर जे कैप करना चाहिए माइनस में, क्यों? अब वो बच्चे जो पहली बार पढ़ रहे हैं, जब भी वेक्टर होता है तो कैप लगता है। अब जे कैप में माइनस ही क्यों किया? क्योंकि इस पर इसके थ्रू फोर्स लग रहा है, ये पॉजिटिव है और ये भी पॉजिटिव है। ऊपर वाला बोलेगा ओए तू सामने वाला पॉजिटिव है, तो नीचे वाला बोलेगा हाँ भाई साहब मैं पॉजिटिव, तो बोलेगा भाग यहाँ से, तो ऐसे नीचे आ जाएगा।
मान लो मैं इस पर फोर्स सोचता इसकी वजह से, तो ये पूछेगा ओए तू मेरे जैसा है क्या, ऊपर वाला बोलेगा हाँ भैया मैं पॉजिटिव, तो बोलेगा भाग यहाँ से, तो ये ऐसे चला जाएगा। अभी मैं किस पर निकाल रहा हूँ, फोर पर, और ये कौन है, पॉजिटिव है, तो ये बोलेगा ओए तू पॉजिटिव है, तो नीचे वाला बोलेगा हाँ भाई साहब, तो बोलेगा भाग यहाँ से, तो नीचे। तो इस पर डायरेक्शन कहाँ जाएगी, नीचे जाएगी। इस तरीके से अगर आप physics पढ़ेंगे तो आपको physics के साथ प्यार हो जाएगा। पहले बता रहे हैं अपनी वाली अपने वाले सबको भूल जाओगे। कईयों को लगेगा मास्टर साइको, लेकिन मास्टर को पढ़ाने का ये अंदाज है, ठीक है। ये एफ फोर वन हो गया। चलिए अब हम बात करते हैं एफ फोर टू। तो वैल्यू तो वही है क्योंकि यहाँ पर भी चार्ज उतना ही है, अपॉन में डिस्टेंस भी वही है, लेकिन अब क्या क्या आएगा, डायरेक्शन देखो क्या होगा। इस पर इसकी वजह से लग रहा है तो ये पॉजिटिव है और ये ऐसा है। ये पूछेगा ओए तू पॉजिटिव है क्या, कैपिटल क्यू बोलेगा हाँ सर, तो बोलेगा भाग यहाँ से, कि रिपल्सिव फोर्स लग रहा है तो ये ऐसे रिपेल होगा, अट्रैक्ट थोड़ी होगा, तो ये इधर जाएगा। तो बच्चों ये इधर आया, अच्छा सर अगर ये इधर आया तो यहाँ कोण कितना बना तीस, क्योंकि ये वाला कोण कितना है तीस, तो ये वाला कंपोनेंट हमेशा याद रखो जहाँ थीटा बनता है वहाँ कॉस कंपोनेंट होता है बच्चा। तो अगर मैं इसको एफ फोर टू कह दूं तो ये मेरा हो गया एफ फोर टू का कॉस थर्टी, और ये हो गया मेरा एफ फोर टू का वन टू का फोर, फोर टू का वन, माय नेम इज लखन, ये आया। अच्छा इसमें ये वाला क्या है, आई कैप एक्स डायरेक्शन, ये क्या है जे कैप वाई डायरेक्शन। तो यहाँ ब्रैकेट में आप क्या लिखेंगे, cos thirty I cap, right, और वहां वो भी प्लस है साइन थर्टी जे कैप। अब कौन बचा, ये वाला एफ फोर थ्री। तो अब बच्चा एफ फोर थ्री भी निकाल लो, तो एफ फोर थ्री वही होगा, इनके इनके चार्जेस की वैल्यू सेम है, अपॉन में आर स्क्वायर, लेकिन अब इसका डायरेक्शन इधर आ गया, ये एंगल कितना हो गया तीस, तो ये कंपोनेंट कौन सा हुआ कॉस, और ये कौन सा हुआ साइन। बाबा एसएसपी ने सिखाया था जिधर थीटा उधर कॉस होता है, तो ये कॉस है, लेकिन ये नेगेटिव एक्सिस पर है, इसीलिए हम लिखेंगे माइनस में कॉस तीस आई कैप, वो ऊपर ही है तो प्लस में साइन तीस जे कैप। ये सुपर पोजिशन वेक्टर के क्वेश्चन है बच्चा, इन्हें ऐसे ही सॉल्व करिएगा, हो गया। अब लास्ट में मैं जब प्लस करूंगा तो ध्यान दीजिए सब जुड़ रहा है, तो कॉस थर्टी और माइनस कॉस थर्टी कटा, साइन थर्टी की वैल्यू आधा J by two, sine thirty की वैल्यू आधा J by two, J by two plus J by two plus J, ऊपर वाले माइनस जे के साथ कट गया, आंसर आपका शून्य आ गया। यानी कि भजिया, भजिया हमारे गुजरात में बहुत फेमस है भजिया, मैं जीरो को भजिया बोलता हूँ, पुरानी आदत है बच्चा पार्टी। तो गॉट द आंसर। अब यहाँ पर एक बढ़िया सा स्काई बना लीजिए अपने नोटबुक में, चमका सबको। स्काई मतलब सूर्य कुमार यादव नहीं, बादल, बादल मतलब इंपॉर्टेंट नोट, बादल में ही होता है ना ऐसे टिक टिक टिक। यहाँ क्या लिखोगे आप, यहाँ आप ये लिखोगे कि कभी भी कोई भी क्लोज लूप हो, देखो ये क्लोज लूप था, और इक्वल चार्जेस हो, देखो इक्वल चार्जेस, तो सेंटर पर हमेशा फोर्स जीरो आता है। <laughs> मान लो एक क्वेश्चन आ गया तो तुम्हें आंसर पता है, एटलीस्ट तुम स्टेप्स लिखोगे तो पांच मार्क्स का सवाल है तो तुम्हें तीन मार्क्स मिलेगा। चमका, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। आइए बच्चा अगला क्वेश्चन सिखाते हैं। और ऐसी physics पढ़ने के लिए बच्चा पार्टी आप हमारे एप्लीकेशन क्लास 24 को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर मेरे पेड बैचेस चलते हैं, बहुत सारे बच्चे physics के साथ प्यार करते हैं। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप Call कर सकते हैं।
ये बहुत अच्छा सवाल है, ये सीबीएसई बोर्ड ने पूछा है, बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है, ध्यान से सुनिए, एक बार सिखाऊंगा मजा आ जाएगा, आप लाइफ टाइम तक याद रखेंगे इसको। एक इलेक्ट्रॉन है falls through a distance of 1.5 centimetre in a uniform electric field of magnitude 2 into ten to four newton per coulomb. मतलब कि डेढ़ सेंटीमीटर जितना डिस्टेंस कवर करता है यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में, जिसका मैग्नीट्यूड uh, इतना दे रखा है। तो सबसे पहले हमें डेटा पता होना चाहिए। तो हमको क्या पता चल गया कि भैया इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो two into ten power four newton per coulomb है। अच्छा, फिगर दे रखा है। एंड प्रोटॉन, एक में इलेक्ट्रॉन गिरता है और एक में बच्चा प्रोटॉन गिरता है। कलर चेंज कर लें, ठीक है। यहाँ इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पर आपका प्रोटॉन है। यहाँ देखिए माइनस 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 है, यहाँ प्लस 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 है। फिर यहाँ उल्टा कर दिया, इधर प्लस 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 है और यहाँ माइनस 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 है। वास्तविकता में इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन प्लस से माइनस होता है, यहाँ ऐसा है, दोनों को मुझे गिराना है तो इलेक्ट्रॉन पर साइन माइनस होता है, प्लस की तरफ आता है, इसीलिए ऐसे नीचे आ रहा है। और यहाँ देखिए ये प्रोटॉन है, प्लस है, प्लस माइनस की तरफ आता है, इसलिए इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन चेंज कर दिया। Here it is in the upward direction, here it is in the downward direction. अब कॉन्सेप्ट क्या है, सवाल क्या बोलता है, बोलता है कि falls through the same distance, compute the time of fall in each case, constant the situation with that of free fall under the gravity. मतलब आपको सिचुएशन लेनी है कि free fall under the gravity compute करना है उसको। अगर हम फ्री फॉल ले लेंगे तब तो ये एक्सीलरेशन जी के बराबर हो गया, उसको कंप्यूट करना है। अब सोचिए, मैंने आपको physics जब भी पढ़ा है, जब भी आप मुझसे पहला चैप्टर पढ़े, चाहे दबंग बैच में फ्री ऑफ कॉस्ट है, चाहे चाणक्य नीति फाइव पॉइंट हो या चाणक्य नीति किसी भी वर्जन का आप देखे हो, तो मैं हमेशा बोलता हूँ electric field is a kind of भाई लोगों का इलाका। तो इलेक्ट्रिक फील्ड इलाका है और इसमें ये ससुरा गरुणा है, गरुणा एक चार्ज है। इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर जब भी कोई चार्ज आता है, it always experience the force. From which equation? From this equation, F is equal to Q into E. And we also know that कि किसी चीज पर फोर्स लगता है बच्चा, सोचो, दिमाग लगाओ, physics के NUMERICALS के लिए आपका स्टेप चलना चाहिए। अच्छा ये कॉन्सेप्ट था, फोर्स लगता है, फोर्स लगने से एक्सीलरेशन होता है। मुझे हमेशा ये सवाल आता है भैया न्यूमेरिकल नहीं होता, उसका कारण है आप सोचते ही नहीं हो, आप सोचते हो मैं रटूं, रटना नहीं है बच्चा, दिमाग लगाओ, कॉन्सेप्ट लगाओ। क्या था, चार्ज पे फोर्स लगा, इलेवेंथ क्लास की physics थी, अच्छा फोर्स लगता है तो बॉडी चलती है, एक्सीलरेट होती है, तो पापा बराबर मम्मी होते हैं, होते हैं कि नहीं होते हैं? पापा मम्मी के बराबर ही होते हैं यार, माता पिता सेवा करिए उनकी। और अब एक्सीलरेशन क्या हो जाएगा आपका, क्यू इंटू ई अपॉन में एम। अब ये तो मुझे मिल गया एक्सीलरेट इतना हुआ, लेकिन ये एक्सीलरेट करते हुए कितना डिस्टेंस कवर कर रहा है, 1.5 सेंटीमीटर। तो अब जरा सोचिए फॉर्मूला क्या है, U T plus half A T square है कि नहीं है? तो इनिशियल वेलोसिटी फ्री फॉल जैसा है, ऊपर से नीचे आ रहा है तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, तो ये आपका हो गया जीरो, वन बाई टू। एक्सीलरेशन आपका है क्यू ई अपॉन में एम एंड देन टी का स्क्वायर। एक में इलेक्ट्रॉन एक में प्रोटॉन, तो इन केस अगर मुझे टी चाहिए तो under root two S M upon में क्यू इंटू ई हो गया। अब सीबीएसई में प्रॉब्लम ये है, गुजरात बोर्ड और बाकी का स्टेट बोर्ड के अंदर कैलकुलेटर अलाउड है, बट हमारे सीबीएसई बोर्ड में नहीं है। भाई साहब कैसे करें? तो अप्रॉक्स मेथड से क्या होता है, अप्रॉक्स मेथड मैं सिखाता हूं, ध्यान दीजिए। थोड़ा बहुत आंसर जो है एग्जैक्ट कैलकुलेटर जितना नहीं आएगा, बट आप उसके करीब तक पहुंच जाएंगे, जिससे एग्जामिनर आपको पूरा मार्क्स देगा। ध्यान से सुनो, तो time of electron is equal to two. अब मैंने टी को इलेक्ट्रॉन का निकाला, एस 1.5 है, सेंटीमीटर बच्चा ten raise to minus two होता है, पक्की बात है ना, एक सेंटीमीटर दस की घात माइनस दो। मास, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना, तो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है 9.1, तो मैं उसको 9 लेता हूँ, टेन पावर माइनस थर्टी वन। क्यों किया? क्योंकि 9.1 ले लूंगा, रूट से निकालना आसान नहीं, but 9 very close to 9.1, I can consider 9 because under root से बाहर निकालना आसान है। अपॉन क्यू, क्यू का मतलब 1.6 टेन पावर माइनस में 19, यही होता है इलेक्ट्रॉन का चार्ज। फिर ई इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है, तो two into ten power four. समझ गए? कभी भी रूट दिया हो तो सबसे पहले पावर को सेट करें। पावर को सेट करें मतलब यहां माइनस दो माइनस इकतीस, तो ऊपर हो गया माइनस में तैंतीस, फिर नीचे चार, ऊपर जाएगा तो कितना होगा माइनस में चार, फिर ये उन्नीस माइनस है तो यहां जाएगा तो प्लस में उन्नीस। जरा चेक करिए कितना हुआ, उन्नीस में से चार जाएगा तो तेरह प्लस तेरह और माइनस तैंतीस प्लस तेरह, सही है ना बच्चा? तेरह चार उन्नीस, हाँ सही है, नौ से चार, ओए भाई साहब उन्नीस में से चार जाएगा तेरह नहीं होगा, पंद्रह होगा, पंद्रह चार उन्नीस होता है। अब यहां से हो गया पंद्रह और तीन कितना अट्ठारह, तो दस की घाते माइनस में अट्ठारह। समझ में आया ना, इतना गणित तो आना चाहिए, इतनी बेसिक बात। तो ये उतना हो गया दस दस बीस आठ अट्ठाईस और पांच तैंतीस, सही है। अब जब आप अंडर रूट के सवाल सॉल्व कर रहे हो बच्चा, तो हमेशा याद रखो टेन की पावर इवन होना चाहिए, क्योंकि अंडर रूट का मतलब वन अपॉइंट टू होता है, ये अंडर रूट का मतलब वन अपॉइंट टू होता है, इवन होगा तभी वो दो से कटेगा। तो ये माइनस अट्ठारह है ना, कट सकता है, बट इनकेस भैया अगर दस की घात सत्रह होता तो, तो दिमाग लगाते, अगर दस की घात माइनस सत्रह होता सपोज और अंडर रूट में सवाल होता तो मैं दस से गुणा करता, दस से भाग करता, अब ये मेरा बन जाता दस की घात माइनस सोलह, मैं माइनस सोलह को अंडर रूट यानी कि वन अपॉइंट टू करूंगा, दस की घात माइनस आठ हो जाएगा। तो ये चीज जरूर याद रखें कि जब भी आप न्यूमेरिकल ऐसे कर रहे हैं, या इतना करने के बाद बच्चा आप अगर इतना भी कर दोगे तो एग्जामिनर तो पूरा मार्क्स देगा। तो ये छोटी छोटी चीजें सीखनी है, बच्चे इसी से भागते हैं, भागना नहीं होता, सीखना होता है। आप जहां भी पढ़ाई कर रहे हैं, चाहे मुझसे पढ़ रहे हैं, एक्स वाई जेड किसी भी टीचर से पढ़ रहे हैं, उनसे सवाल उठाइए कि सर पूरा सॉल्व करके बताओ, है ना, ठीक है। नहीं आता है तो पूछो, आता है तो अच्छी बात है। तो अब यहाँ दस की घात माइनस अट्ठारह इंटू वन अपॉइंट टू, तो दस की घात माइनस नौ हुआ। तो एक चीज मुझे पता चल गया कि टेन पावर माइनस में नौ आएगा, और मैंने क्या किया, इनको काट दिया, ये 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 कट गया। अब देखिए ध्यान से, पॉइंट है, यहां भी पॉइंट है, तो ये पॉइंट को हटाएंगे तो इतनी तो गणित आती होगी कि पॉइंट के बाद अगर एक संख्या है तो फिफ्टीन बाई टेन लिख सकते हैं, यहां सिक्सटीन बाई टेन लिख सकते हैं। तो इसका पॉइंट इसका पॉइंट कट गया, तो अब ये पंद्रह और सोलह है, कितना है पंद्रह और सोलह है। अगर कटे तो ठीक, नहीं कटे तो छोड़ दीजिए, घबराइए मत। जैसे बच्चा देखो, ये सोलह जो है ना, ये अंडर रूट से बाहर डायरेक्ट आ सकता है चार, है कि नहीं? ओके, यहां नौ बच्चा डायरेक्ट आ सकता है तीन, है कि नहीं? क्योंकि नौ परफेक्ट स्क्वायर है, जो परफेक्ट स्क्वायर उसको बाहर निकाल ही दो। अब अंडर रूट में कौन बचा? अब अंडर रूट में बचा, अरे यार ये देखो दो से तो दो भी कट गया, क्या कटा कि नहीं? दो से दो कट गया ना, तो बचता क्या है पंद्रह, नौ तो बाहर आ गया तीन, सोलह बाहर आ गया चार, अब बचता कौन? अंडर रूट पंद्रह। ओ हो हो, कितना आसान हो गया, देखिए आपके सामने। अब क्या करें सर, अंडर रूट पंद्रह की तो वैल्यू कैलकुलेटर से निकलती है, नहीं, बुद्धि का प्रयोग करें बच्चा, सोच के देखिए क्या पंद्रह किस परफेक्ट स्क्वायर के नजदीक है, सोलह के। अंडर रूट सोलह चार होता है, चार ही होता है ना, तो अगर पंद्रह को मैं सोलह मान लूं, ज्यादा डिफरेंस नहीं है, तो सोलह का आंसर चार होता है, लेकिन ये पंद्रह है तो क्या हो सकता है three point nine five, three point nine one. अब कैलसी लगा के देखो दिमाग, अरे सोलह का चार है तो उसे ठीक पहले का चार से कम होगा, कितना होगा तीन पॉइंट नौ, ऐसा ही कुछ होगा। तो मैं इसको एग्जैक्टली चार मानूं सरलता के लिए तो कट गया। मैंने पहले ही कहा था अप्रोक्सीमेशन मेथड इसलिए इसे कहते हैं क्योंकि आप अपने एग्जैक्ट आंसर के बहुत नजदीक होंगे, एंड ट्रस्ट मी एग्जामिनर आपको मार्क्स देगा पूरा, मेरी गारंटी है। तो अब ये कितना हो गया, तीन गुणे दस की घाते माइनस में नौ। अगर गलती हुआ बच्चा तो मेरी पांची भी हो जाएगी, मोए मोए हो जाएगा, लेकिन चेक कर लेते हैं। सेकेंड, इसको हम नैनो कहते हैं, तीन नैनो सेकेंड। जरा एक बार आंसर चेक करते हैं कि क्या है। मोए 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 मोए, आ ये सही है बच्चा पार्टी। अच्छा ऐसी फीलिंग ना आपको भी आएगी अगर आप ऐसे आंसर लाओगे तो। तो ये देखिए, हियर वी हैव आंसर. मैंने पहले कहा था अगर मैं चार को तीन पॉइंट नौ मान सकता हूं तो मैं तीन को दो पॉइंट नौ भी तो मान सकता हूं। एग्जैक्ट आंसर टू पॉइंट नाइन है भाई साहब, हमारा कितना है तीन, मतलब हमने कम माना था ना तो सही है, एग्जैक्ट सही है। तो इस तरीके से बच्चों कैलकुलेट करते हैं। पांच मिनट मैंने लिया बच्चा पार्टी, मजा आया तो एक प्यारा सा लाइक वाला बटन दबा के एक प्यारा सा कमेंट अपने बड़े भाई बाबा एस एस पी के लिए जल्दी से लिख दो। तो this way you can solve this kind of problem, concept की क्लैरिटी एंड then calculation, समझ गए। अब कमेंट करके आप टाइम ऑफ प्रोटॉन निकालो, क्या चेंजेस होगा, खाली एक चेंज होगा कि ये जो हमारा nine into ten to minus thirty one है, प्रोटॉन का मास कितना होता है one point six ten to minus twenty seven. ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप जाइएगा, करेक्ट, आपका आंसर आ जाएगा। वन पॉइंट सिक्स से वन पॉइंट सिक्स लेवा जाएगा, कट जाएगा, तो you will get the answer easily, है कि नहीं यार। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। आज अवध में राम आज आएंगे, भगवान श्री राम आ रहे हैं बच्चा पार्टी, क्या खुशी मिल रही है नहीं, मजा आता है ना। सियावर रामचंद्र की जय हो। आनंदमय हो जाता है बच्चा सुबह सुबह जब अपनी शुरुआत करते हैं हनुमान चालीसा, भगवान श्री राम की कोई भी भजन, कोई भी भक्ति आप सुन लीजिए, जिस भी चीज में आप मानते हैं यार, ईश्वर अल्लाह सब एक ही हैं, बस जो है बस भगवान से कैसे भी करके अपने आप को टच रखो, ट्रस्ट में आप हमेशा खुश रहोगे और ईमानदारी से अपना काम करो। जैसे आपका काम अभी क्या है, पढ़ाई करना, ईमानदारी दिखाओगे तो कभी घबराओगे नहीं, और अगर ईमानदारी नहीं दिखाओगे, मेहनत नहीं करोगे तो डर लगा रहेगा। ईमानदारी दिखाइए, कोई भी काम जीवन में करें। आइए अगला सवाल, Two point charges Q1 and Q2 of magnitude ten raised to minus eight and ten raised to minus minus eight coulomb are respectively are placed at zero point one. लिखा हुआ है लेकिन हम एक बार डायग्राम आपके लिए फिर से बना लेते हैं। ये देखिए, तो पॉइंट CHARGES Q1 है और इनकी इनकी वैल्यू है दस की घाते माइनस आठ कूलम और दूसरे की है बच्चा दस की घाते माइनस आठ कूलम, बट वो नेगेटिव है, एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है, ओके। और उनके बीच का सेपरेशन कितना है, 0.1 मीटर, ठीक है, कोई बात नहीं, 0.1 metre. Calculate the electric field at point A B C shown in the figure. अच्छा ए कहाँ है, मैं एक निकालूं, बाकी का आप करोगे तो मजा आएगा आप लोगों को। ए है ना एग्जैक्टली बीच में है, ये रहा ए, तो पहले हम ए पर निकालते हैं। अब यहां पर भी आपको क्या पूछ रहा है, देखो ELECTRIC FIELD। जब भी आप ELECTRIC FIELD का कॉन्सेप्ट करें या जब भी आप ELECTRIC FIELD के सवाल को डील करें, हमेशा ये ध्यान रखें कि सिस्टम में कितने CHARGES अवेलेबल हैं, सभी CHARGES मिलकर के उसके ऊपर अपना ELECTRIC FIELD प्रोवाइड करेंगे। तो अब ए पॉइंट पर इसकी वजह से ELECTRIC FIELD आएगी और ए पॉइंट पर इसकी वजह से भी ELECTRIC FIELD आएगी। क्या सीख रहे हो आप यहाँ पे, number of charge is equal to electric field, correct बात है। तो जितना आपका चार्ज होगा उतनी ELECTRIC FIELD होगी, दो चार्ज था तो दो ELECTRIC FIELD आई। अब आती है बात इसके बाद डायरेक्शन की, क्योंकि ELECTRIC FIELD वेक्टर क्वांटिटी है। तो ए पॉइंट पर ten raise to minus eight coulomb की वजह से डायरेक्शन कैसा है, पॉजिटिव है ना, तो इसकी ELECTRIC FIELD इधर जाएगी। माइनस है बच्चा तो माइनस में इनवर्ड होता है, पॉजिटिव में ELECTRIC FIELD आउटवर्ड होता है और माइनस में भी इनवर्ड, मतलब माइनस में उसी की तरफ आता है। तो इसकी ELECTRIC FIELD ऐसे जा रही है, इससे दूर जा रही है, और इसकी ELECTRIC FIELD ऐसे इनवर्ड होगी। तो ये हो गया। अगर मैं इसको E1 कह दूं, इसको E2 कह दूं, ये 1 है ये 2 है, तो दोनों ही ELECTRIC FIELD पॉइंट ए पर सेम डायरेक्शन में, इसलिए मुझे उसे जोड़ना होगा। अगर यही पॉजिटिव होता तो इसकी वाली ऐसे और पॉजिटिव वाले की भी आउटवर्ड, दोनों अपोजिट हो जाते, तो मुझे यहां घटाना पड़ता। ये है physics, रटोगे तो नहीं समझ में आएगा। फील आया बच्चा, आनंद की अनुभूति आया लगा, भौतिक विज्ञानी जीवन है, बहुत प्यारा सब्जेक्ट है बच्चा, प्यार हो जाता है बच्चे को अगर ढंग से पढ़ता है तो। सो मेरा जो नेट ELECTRIC FIELD है वो E1 प्लस में E2 है। अच्छा अब E1 कैसे निकालें, तो फॉर्मूले से K Q by R square, electric field to point charge. तो K कितना है, K ही रखो, nine into ten power nine, Q, Q कितना है बच्चा, टेन पावर माइनस में एट अपॉन डिस्टेंस। तो चार्ज से पॉइंट तक का डिस्टेंस ये 0.1 था, तो ये 0.1 का आधा है, तो आप 0.05 लीजिएगा, उससे अच्छा 0.1 बाई टू कर दो, तो 0.1, 0.1 और यहाँ 4 कर दूं, क्योंकि K Q by R square था, आर स्क्वायर है ना, तो 0.1 बाई टू का स्क्वायर, तो 0.1 0.1 यहाँ आ गया। जितना आप सिंपल रखेंगे उतना बढ़िया कैलकुलेशन होगा। फिर बच्चों प्लस के की वैल्यू इतनी ही है, फिर ये आपका टेन रेस टू माइनस एट हुआ। अब यहाँ पर एक कैच है, पकड़िए ध्यान से, यहाँ देखो माइनस है, तो यहाँ आपको कैलकुलेशन में माइनस नहीं लेना है। क्यों? स्काई बना लीजिए, सूर्य कुमार यादव, दिमाग में याद रखो, क्यों माइनस ना लूं, क्यों ना लूं नेगेटिव? क्योंकि आपने ऑलरेडी वेक्टर ले में डायरेक्शन उसका एड ऑन कर दिया है। देखिए ना, आप नेगेटिव की वजह से डायरेक्शन ऐसा ले लिया ना, then no need to take it. ये हमेशा याद रखो, जब आप डायरेक्शन सोच लेते हैं तो फिर उसको लेने की आवश्यकता नहीं है। अच्छा, छोटी छोटी चीजें बच्चा आपको सिखाता हूँ और बढ़िया बढ़िया चीजें। तो के क्यू अपॉन में आर स्क्वायर, आर स्क्वायर अभी भी कितना है, पॉइंट वन का आधा, क्योंकि ए बीच में था, तो zero point one, <coughs> zero point one, नीचे वाला टू ऊपर आ गया तो ये आपका फोर हो गया। अब देखिए कॉमन ले लीजिए, सीधा सीधा कॉमन है ये पूरा, ये पूरा सभी कॉमन है, हाँ सभी कॉमन है भाई साहब, क्योंकि सभी सेम हो गया, चार्जेस सेम था ना। तो बच्चा ये वैल्यू और ये वैल्यू दो बार है ना, तो हम क्या लिखेंगे, two into nine into ten power nine minus eight कर दूं, ये देखो दस नौ में से आठ चला जाएगा तो एक हो जाएगा ना, ओके। और ये आपका into four upon zero point one, zero point one यानी one upon ten, one upon ten, तो यहाँ हंड्रेड हो गया, यानी टेन पावर टू हो गया, समझ गए। तो नौ दूनी अट्ठारह चौके बहत्तर, नौ चौक छत्तीस दूनी बहत्तर, तो ये आया आपका seventy two into ten power three, यानी हम पॉइंट को पीछे शिफ्ट कर सकते हैं। पॉइंट अगर यहाँ से यहाँ उठाओगे इस तरफ जाते हैं तो टेन की पावर प्लस चढ़ता है, ऐसे याद रखो। अगर हम इधर जाते हैं जितने बार शिफ्ट करेंगे टेन पावर प्लस, इधर जाएंगे तो टेन पावर माइनस। तो अब मैं पॉइंट यहाँ था पहले कुछ नहीं तो आगे ही रहता है, तो एक शिफ्ट करूंगा तो टेन पावर प्लस चढ़ा तो टेन पावर फोर हो गया newton per coulomb, that's it. अब ऐसे ही आप कैलकुलेशन करिए इधर के लिए और इधर के लिए, ठीक है बाबू। और ये पूरा डिटेल्ड आपका पूरा ना टेक्स्ट बुक बच्चा सॉल्व किया है, ये आप लोगों के लिए मैं मेहनत इसलिए करता हूँ ताकि हमें मेहनत करते हुए देख करके आप पढ़ें। आप चैनल पर जाएंगे ना, पूरा टेक्स्ट बुक ही सॉल्व कर दिया हमने, दबंग बैच में भी सॉल्व किया है, एडिशनल एक्सरसाइज तक भी सॉल्व किया जो आपके सिलेबस में नहीं है। तो अब थोड़ी प्रैक्टिस आप अपने एंड से भी मारो, है ना। तो अब ये आपका होमवर्क हो गया कि भैया यहाँ का निकालना, यहाँ का निकालना, जरूर करें। विश्वास मानिए मेरा, प्रयास करेंगे तो जीवन में सब कुछ संभव है, प्रयास नहीं करेंगे तो कुछ नहीं होगा। तो ये आपके गुरुदेव की आज्ञा है, कौन कौन अपने गुरुदेव की आज्ञा मानेगा कमेंट कर दें। तो अब आप बी और सी का खुद निकाले, एक बार चेक कर लेते हैं गुरु का आंसर आया भी कि नहीं। बहत्तर गुणे दस की घाते चार, हाँ ये रहा seven point two ten power four, यही है ना। देखो ये देखिए, ये देखिए, समझ गए। तो कॉन्सेप्ट की अगर क्लैरिटी हो तो हम आसानी से हर चीज कर सकते हैं बच्चा, सब कुछ संभव है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला जो प्रश्न है बहुत ब्लर कर दिया हमारे एडिटर ने। Two charges plus minus ten microcoulomb are placed five mm apart, determine the electric field at a point P on the axis of the dipole पंद्रह centimetre away from its centre. तो दो चार्जेस प्लस माइनस दस माइक्रोकूलम, चलिए कोई बात नहीं, ये माइनस दस माइक्रोकूलम, ये प्लस दस माइक्रोकूलम, ये डाइपोल हो गया, कितने पर सेपरेटेड है भाई साहब? पाँच एम एम पर। एम एम को चेंज करेंगे मीटर में, हमेशा चेंज कर लिया करिए, तो माइनस थ्री हो जाएगा। अब पहला बोलता है point P on the axis of the dipole पंद्रह centimetre away from the centre, तो यहाँ से पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी पर एक्सिस पर कोई पॉइंट पी आया हुआ है, हमें इस पी पॉइंट पर निकालना है इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा। अब देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड का दो फॉर्मूला था ऑन द एक्सिस, एक था two K P R upon R square minus में ए स्क्वायर का होल स्क्वायर, और एक था कि अगर R greater greater than A है तो यही फॉर्मूला है टू के पी अपॉन में आर का क्यूब। आप देखिए ये सिचुएशन कौन सी वाली है, पहली वाली या दूसरी वाली? दूसरी वाली, क्योंकि पांच एम एम पंद्रह सेंटीमीटर के सामने भाई साहब, देखिए ऐसे देखिए, पांच एम एम मतलब पांच बटे में एक हजार कितना हुआ, शून्य दशमलव शून्य शून्य पांच, और पांच सेंटीमीटर मतलब कितना हुआ, पांच बटे में सौ, तो जीरो पॉइंट जीरो पांच। ज्यादा डिस्टेंस है नहीं, ज्यादा डिस्टेंस यहां पर नहीं, बोलो भैया। तो देखिए दोनों में ज्यादा डिफरेंस नहीं है बच्चा, ये जीरो पॉइंट जीरो जीरो पांच और जीरो पॉइंट जीरो पांच है। ये तब लगता जब मेरा आर बहुत बड़ा होता, मतलब कि अगर ये होता लगभग एक के आसपास या दो के आसपास, ये एक है ही नहीं है, जीरो पॉइंट जीरो पाँच और ये जीरो पॉइंट जीरो जीरो पाँच है, तो ये सूरत है बम्बई है, ज़्यादा दूर नहीं है। सूरत और बम्बई और दिल्ली होता तो ठीक है, हो, हो सकता था। तो अब हम ये वाला फॉर्मूला लगा लेंगे। अब देखिए तो ये हो गया टू के, के का मतलब nine into ten power nine, फिर बच्चा पी, पी यानी डाइपोल मोमेंट, डाइपोल मोमेंट कैसे निकालते हैं, क्यू इंटू डिस्टेंस, तो क्यू आपका हो गया ten into ten power minus six, और उनके बीच का डिस्टेंस, डिस्टेंस है आपका पांच गुणे दस की घाते माइनस में तीन। समझ गए? जो आसान कैलकुलेशन होगा आपको खुद करना है। तो टू के पी फिर आर, आर है पंद्रह सेंटीमीटर, तो पंद्रह गुणे पंद्रह, आर का क्यूब है क्या? नहीं, टू, ओके, तो पंद्रह सेंटीमीटर टेन पावर माइनस टू हो गया, अपॉन नीचे आर स्क्वायर माइनस में ए का स्क्वायर है, तो पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस माइनस पांच का स्क्वायर पच्चीस, और बच्चों कितना हो गया आर स्क्वायर माइनस में ए स्क्वायर। यहां जब हम आर स्क्वायर करते थे, जरा ध्यान दीजिए, तो इसके साथ टेन पावर माइनस फोर होगा, पंद्रह सेंटीमीटर है ना, अरे आर का स्क्वायर पंद्रह ही है यार, हाँ तो ठीक है, आर स्क्वायर पंद्रह गुणे पंद्रह का दो सौ पच्चीस सेंटीमीटर माइनस दो माइनस चार हो गया, ठीक है। ए स्क्वायर, ए कितना है जरा ध्यान दीजिएगा बच्चा, ए कितना है, तो ए आपका ये होता है स्मॉल वैल्यू, पांच का आधा टू पॉइंट फाइव, टू पॉइंट फाइव का स्क्वायर यानी सिक्स पॉइंट टू फाइव, तो 6.25 इंटू कितना, 10 पावर माइनस में 6 का भी स्क्वायर, वाह का भी स्क्वायर। चलिए अब यहां पर हम अप्रॉक्स मेथड का यूज करेंगे। देखिए ये माइनस चार है तो या तो मैं इसको माइनस छह बना दूं या मैं इसको मैं क्या कर दूं, माइनस चार बना दूं। कैसे कर सकता हूं, तो कुछ नहीं, 10 का स्क्वायर लीजिए यानी कि 100 से गुणा कर दीजिए और 100 से भाग कर दीजिए। ऐसा करने से बेनिफिट ये हुआ बच्चों कि ये 10 पावर माइनस फोर बन गया। मैं डिनोमिनेटर सोल्व कर रहा हूं because न्यूमरेटर बहुत आसान है। तो अब ये हो गया 225 गुणे 10 की घाते माइनस में 4 माइनस बेटा पार्टी माइनस छः और 2 माइनस में 4 हुआ तो 10 की घाते माइनस में 4, 6.25 10 की घाते माइनस में 4 और फिर बच्चों ये आपका बटे में 100 और फिर ये स्क्वायर हो गया। ऐसा करने से क्या बेनिफिट हुआ सर, 10 पावर माइनस फोर स्क्वायर से बाहर जाएगा। जब ये स्क्वायर से बाहर जाएगा तो वो भी स्क्वायर बनेगा और इसके बाद का जो स्टेप होगा यहाँ 10 पावर माइनस में 8 हो जाएगा। ये बच गया आपका 225 माइनस, जरा इसे देखें, ये ससुरा पॉइंट में हटाऊंगा तो 625 के साथ साथ 200 और आ जाएगा, दो जीरो और आ जाएगा। तो अब ये हो गया 625 डिवाइडेड बाई 1 2 3 4, 1 2 3 4, यानी इसकी वैल्यू कितनी आई 0.0625, which is very small, 0.065250 के आसपास है। तो इसका अप्रॉक्स वैल्यू ही आ गया कितना, 1, 10 पावर माइनस फोर बाहर निकलने के साथ। तो इस नहीं, इसको आप 0 मान लीजिए तो डिनोमिनेटर हो गया सॉल्व। नहीं समझे, फिर से देखो, इसको जब मैं सॉल्व किया 625, 10 की घात माइनस चार, माइनस चार बाहर निकल गया, माइनस आठ हो गया, छह पॉइंट दो पांच बटे छह, छह सौ पच्चीस बटे में सौ गुणे सौ किया तो zero point zero six two five five which is very close to zero, तो मैंने जीरो ले लिया। तो नीचे डिनोमिनेटर का आंसर ही क्या हो गया, 225 गुणे दस की घाते माइनस आठ। ये सब कोई बताएगा नहीं बच्चा लोग इतनी डिटेल में, आपको इस लेक्चर में पता चल रहा है, छोटी छोटी चीजें आप सीख रहे हैं, तो अपना प्यार जरूर दीजिएगा। अब ऊपर आप आसानी से सॉल्व कर लो, 10 power nine, ten power minus six, ten power minus three, minus two और नीचे वाला माइनस आठ, बाकी मल्टीप्लाई कर लीजिए, जो कटता काट दीजिए, ये 3 से कट, ये जो कटे काट दो, ये 5 से आपका 225 कट जाएगा, इतना तो कर सकते हो ना। चलो अब आप इसका आंसर जो है कमेंट करके बताएंगे मुझे, समझ गए? ठीक, आइए तो अब हम आगे बढ़ते हैं। भैया अरे आदित्य बाबू, एक्सरसाइज का भी क्वेश्चन डाल दो। चलो बच्चा एक्सरसाइज के भी 2-3 और सवाल आपको सिखाता हूँ। तो बच्चा टेक्स्ट बुक में आपके एक्सरसाइज में लगभग 23 सवाल हैं, उनमें से मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पिक किए हुए हैं, बाकी सारा सोल्यूशन आपके पास समय है, जो बच्चे पहले देखे हुए हैं तो उनको मैं रिक्वेस्ट करूंगा सारा ही सॉल्व करिए, लेकिन जो बच्चे अंत समय में पढ़ रहे हैं आप सारा नहीं कर पाओगे तो एटलीस्ट इतना तो जरूर करो, और समझ के, रटना नहीं है, नहीं तो फिर प्रॉब्लम आता है। रटो मत physics को। अभी तक आपने देखा कैसे हमें सीखने को मिला, ऐसे अब इनको भी सीखने को मिलेगा। तो उनमें सबसे पहले आपका 1.8 लेते हैं एक्सरसाइज का, बाकी सब ईजी भी है।
इनमें कॉन्सेप्ट भी है। तो तीन माइनस तीन are located at twenty centimetre apart. तो देखिए सबसे पहले हमने डायग्राम बना लिया, तीन माइक्रोकूलम माइनस तीन माइक्रोकूलम कितने सेंटीमीटर पर है, बीस सेंटीमीटर पर है। ओके, इन वैक्यूम पहला, what is the electric field at the mid point of the line A B joining the two charges. Okay, आसान है, यहां से यहां तक का डिस्टेंस दस सेंटीमीटर। अब ये पॉइंट पर हमें ELECTRIC FIELD फाइंड करना, मैंने आपको पहले ही सिखाया कि ELECTRIC FIELD निकालने के लिए हमेशा सिस्टम में नंबर ऑफ CHARGES देखिए। तो दो CHARGES हैं, ये भी ELECTRIC FIELD देगा और ये भी आपका ELECTRIC FIELD देगा, क्योंकि ELECTRIC FIELD vector quantity, now we will deal with the direction. तो पॉजिटिव का डायरेक्शन पी पर ऐसे आएगा, इसके लिए आउटवर्ड होना चाहिए, और पी पर इसके लिए क्योंकि नेगेटिव है तो इनवर्ड होना चाहिए। तो अब देखिए इसकी ELECTRIC FIELD भी इधर है और इसकी ELECTRIC FIELD भी इधर है, दोनों का दिशा सेम है, तो हम क्या करेंगे, ELECTRIC FIELD को जोड़ देंगे। तो ये आपका हो गया टू के क्यू अपॉन में जो भी डिस्टेंस है यहाँ पर आर स्क्वायर, क्योंकि CHARGES सेम था ना, ठीक। तो टू के की value nine into ten power nine, charges three into ten power minus six. बोलना मत सर माइनस क्यों नहीं लिया, पहले भी ऐसा क्वेश्चन सिखाया डिटेल में आज ही के लेक्चर में। फिर ये दस है तो दस का स्क्वायर सौ, बट सेंटीमीटर भी तो दस की घाते माइनस चार है। पहले क्या पकड़ो, पावर, नौ में से छह गया तो कितना हो गया, दस की घाते तीन, यहाँ साइड में कहीं पर कर लेने का पीछे तीन और प्लस चार कितना हो गया, सात। तो ये हो गया power wise ten power seven. Okay, नौ दूनी अट्ठारह त्रिक चौवन बटे सौ, चौवन बटे सौ कितना होता है बच्चा, तो जीरो पॉइंट फाइव फोर। अब आप चाहो तो पॉइंट को यहाँ शिफ्ट कर दो, तो फाइव पॉइंट फोर मैंने आपको सिखाया, पॉइंट इधर शिफ्ट करते हैं, दस की घात माइनस चढ़ती है, तो टेन पावर एक बार माइनस वन, तो ये टेन पावर सिक्स आ गया। ये आपका newton per coulomb, this is your answer, खत्म। चलिए इसी में एक और क्वेश्चन पूछा, if the negative test charge of magnitude is placed at this mid point. अच्छा, ये वन पॉइंट फाइव को आपने यहां पर रखा, ठीक है, तो what is the force experience by the test charge? Very easy, मैं आपको तरीका बताता हूं, आप उस चीज को जरूर सॉल्व करिएगा। यहां कितना चार्ज रखा है, नेगेटिव की पॉजिटिव? नेगेटिव टेस्ट चार्ज है, तो माइनस में वन पॉइंट फाइव, टेन पावर कितना है बच्चा, माइनस में नौ। आज के क्लास में वो ट्रायंगल वाला सिखाया ना कि अगर स्कूल में दो तीन बच्चे हों तो टीचर बोलेगा मारो भी किसी को तो सब मारेंगे, तो मुझे टू चाहिए। So F two is equal to आपका एफ टू वन होगा प्लस एफ टू थ्री होगा, वेक्टर लगा दो। अब एफ टू वन वो दो पर एक की वजह से, दो बोलेगा वो मैं नेगेटिव हूँ यार, दो पर एक की वजह से, एक बोलेगा ओए तू पॉजिटिव है तो भाग यहाँ से, नेगेटिव है तो आजा मेरे पास, क्योंकि अट्रैक्ट करेगा ये, तो वन इसको बुला लेगा। फिर तीन पूछेगा ओए दो मैं नेगेटिव हूँ तू नेगेटिव है क्या, दो बोलेगा हाँ सर, तो तीन बोलेगा भाग यहाँ से, क्योंकि रिपेल करेंगे दोनों, ऐसे रिपेल हो जाएगा। तो ये देखिए दोनों एक ही दिशा में है, तो हमें दोनों को ऐड ही करना पड़ेगा, समझ गया ना। अब आप यहाँ लिख दीजिएगा K Q two Q one upon R two one का square plus K Q two Q three upon R two three का स्क्वायर, वैल्यू रख दीजिए, you will get the answer. चलो जल्दी से कमेंट करके बताओ, ठीक है बच्चा, दैट्स इट। अगला सवाल लेते हैं, एक्सरसाइज का 1.10 है। An electric dipole with the dipole moment, dipole moment मतलब कितना हो गया P, कितना है 4 टाइम्स 10 पावर माइनस नाइन कूलम मीटर, हाँ कूलम मीटर, ये आपका हो गया P। एंगल कितना है बच्चा 30 डिग्री, ओके बहुत आसान है। तो direction of uniform electric field यानी कि E हमें दे रखा है पांच गुणे दस की घाते चार। जो आपके वो सवाल नहीं होते केस स्टडी वाले, तो केस स्टडी में लगभग 5 क्वेश्चन होते हैं और वो ऐसे ही होते हैं इसी तरीके के एक एक लाइन वाले सवाल। This is one of them. वो बच्चे भी गलत कर देते हैं, वो पढ़े नहीं होते ढंग से, आपको पढ़ना है फिर इजी हो जाएगा सब कुछ। Calculate the magnitude of torque acting on the dipole, तो आप टॉर्क का फॉर्मूला पता है, it is P sine theta. हमको क्या चाहिए, टॉर्क। पी कितना है दे रखा है भाई साहब चार गुणे दस की घाते माइनस चार, ई कितना है तो पाँच गुणे दस की घाते चार, और साइन थीटा साइन तीस यानी one upon two, thirty degree है ना, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, thirty degree. Calculate a line at the thirty degree. तो ये काट दो बच्चा, दो हो गया, पाँच दूनी कितना हो गया दस, तो दस की घाते एक माइनस चार प्लस चार कट गया, तो आपका आंसर आ गया टेन न्यूटन इंटू मीटर, खत्म। आइए अगला सवाल। A polythene piece rubbed, it's a very interesting question. It is interesting, that's why I have picked it. है आसान बट इंटरेस्टिंग है। A polythene piece rubbed with wool is found to have a negative charge of 3 into ten raised to minus seven coulomb. तो नेगेटिव चार्ज है ऐसा। Estimate the number of electron transferred from which to which. Oh, very interesting question. तो हमारे पास बच्चा पॉलीथीन पीस है जिसका नेगेटिव चार्ज है, तो कितने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हुए, तो Q बराबर में आपका फॉर्मूला होता है N E, हमको N निकालना है तो Q अपॉन E हो जाएगा। Q आपका है three into ten power minus में सेवन और E आपका होता है one point six ten raise to minus में नाइनटीन। समझ गए ना? अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, बहुत ही सिंपल है। तीन बटे में सोलह कर दीजिए, यहाँ दस आ जाएगा तो ये तीस हो गया, ये पॉइंट हटाया दस हुआ, दो से काट दो पंद्रह, दो से काटा आठ, हो गया आसान। फिर दस की घाते माइनस में सात प्लस उन्नीस, घात मतलब पावर, हिंदी में बोलते हैं अच्छा लगता है। उन्नीस में से सात गया तो कितना हो जाएगा thirteen, it is ten power thirteen and it is fifteen divided by eight. Now fifteen by eight तो हम इजीली कर सकते हैं, आठ दूनी सोलह होता है तो आठ एक कम आठ, एट उन्नीस, एट पॉइंट नाइन समझ लो, वन पॉइंट नाइन। अरे ऐसे करोगे, लो लो मेरे लाल बाल गोपाल, तो आठ एक कम आठ, पंद्रह में से आठ गया तो कितना नौ, पंद्रह में से आठ गया तो नौ, अच्छा मैं ही लोचा मार रहा हूँ, पंद्रह में से आठ जाएगा तो कितना होगा सात। अब ये पॉइंट हो गया, जीरो आया, आठ, नौ, नौ आठ बहत्तर होता है, आठ अठाई छाछठ, आठ अठाई छाछठ, मैं भी क्या कर रहा हूँ, आठ नौ बहत्तर, आठ ढाई चौंसठ होता है, सिक्सटी फोर, बस, तो वन पॉइंट एट आया ना, ठीक है। तो ये आपका हो गया one point eight into ten power three. क्या निकाल रहे थे हम, एन। अच्छा ये एन आया। अब सवाल यहाँ पर सीखने वाली बात है, क्या पूछ रहे हैं, फ्रॉम विच टू विच। अब देखो यहाँ पर पॉलीथीन पीस को जब रब किया था मैंने वुल के साथ, लकड़ी के साथ, तो पॉलीथीन को वुड के साथ मैंने रब किया, तो यहाँ कहता है कि, अ, wool is found to have negative charge, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आया। इसका मतलब है बच्चा अगर ये नेगेटिव हुआ, इसका मतलब इसने लिया है, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हुए, पॉलीथीन पॉजिटिव हुआ होगा, ये पॉजिटिव हुआ होगा बिकॉज इसने दिया होगा और ये लिया होगा, तभी तो नेगेटिव है। तो सवाल का आंसर क्या आएगा, अ, electron transferred from polythene to wool, और इतने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर हुए। B, is there a transfer of mass from wool to polythene? Yes, wool to polythene से मास ट्रांसफर हुआ क्या? ऐसा नहीं कह सकते हम, क्योंकि इसने इलेक्ट्रॉन लिया है, इसका मास ट्रांसफर हुआ, मास ट्रांसफर नहीं हुआ बच्चा, मास कम हुआ है। अच्छा मास ट्रांसफर भी नहीं होता, मास कम और ज्यादा होता है, तो ट्रांसफर नहीं हुआ, तो किसी का मास ट्रांसफर नहीं है, इसका आंसर आएगा नो, बट हाँ मास चेंज हुआ जरूर, क्योंकि इसने ले लिया, इसने दिया, इसने लिया, इसने लिया, तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स आए, इतने, एक इलेक्ट्रॉन का मास nine point eight ten minus thirty one, तो उतना ही हम मल्टीप्लाई कर देंगे, और यहाँ से इतने चले गए उतना माइनस कर देंगे। तो ट्रांसफर ऑफ मास नहीं होता है, बट मास चेंज होता है। इसका आंसर टेक्स्ट बुक में ऐसे लिखा जरूर हो सकता है कि हाँ मास चेंज हुआ, पर ट्रांसफर कहना गलत होता है। 1.17, A point charge plus 10 microcoulomb is distance 5 centimeter directly above the center of a square of side 10 centimeter as shown in the figure. अच्छा फिगर नहीं मेरे पास, बस मुझे क्वेश्चन याद आ गया। ये आपके एनसीईआरटी के एक्सरसाइज में इस तरीके से बनाया होगा। एक स्क्वायर है, इससे 10 सेंटीमीटर ऊपर सरफेस, ऐसा मान लीजिए, इस तरीके से, ऐसा मानिए, ये ऐसे, और इसके ठीक ऊपर यहाँ पर एक चार्ज है, और उसकी वैल्यू कितनी है, चार्ज की वैल्यू है प्लस टेन माइक्रोकूलम। ओके सर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। As shown in the figure, what is the magnitude of the electric flux through the square? अब हम यहाँ पर पहले इसको क्लोज करेंगे। यहाँ पर एक बहुत बड़ी गलती करते हैं बच्चे, बोलेंगे कि यहाँ फ्लक्स लगेगा ही नहीं, मतलब कि गाउस लॉ लगेगा ही नहीं। गाउस लॉ क्यों नहीं लगेगा भाई, लगेगा। अब मैंने क्लोज कर दिया ना, तो इसका जो आंसर होता वो क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट होता, बट क्योंकि एक ही सरफेस है तो सबको इक्वली मिलता, एक ही है बाकी सब तो नकली है, तो इसका आंसर कितना होगा, क्यू अपॉन में सिक्स एप्सिलॉन नॉट। अब चार्ज की वैल्यू रख दीजिए, चार्ज आपका 10 की घाते माइनस में 6 है, ये आपका 6 हुआ। एप्सिलॉन नॉट को कैलकुलेशन इजी करने के लिए 9 ले लो, 8.85, 9 इंटू टेन पावर माइनस में 12 लीजिए भाई साहब, माइनस सिक्स माइनस ट्वेल्व नम नम नम, इसको वन कर दो तो एक में से छः गया तो पाँच, माइनस पाँच प्लस बारह और एक बटे नौ छक चौवन, कर लो इसको कैलकुलेट, बारह में से पाँच गया सात, one upon fifty four ten power seven, that's it. चलिए एक और सवाल लेते हैं one point nineteen. A point charge Gauss an electric flux of minus one ten power three newton metre square upon coulomb to pass through a spherical Gaussian surface of 10 centimeter radius centered on the charge. If the radius of the Gaussian surface were double. बहुत अच्छा सवाल है, ध्यान से देखिए, आ चुका है। एक पॉइंट चार्ज है, causes an electric flux of इतना, तो एक चार्ज है जिससे आपको फ्लक्स मिला है minus one into ten power three newton metre square upon coulomb. It's a very important for MCQ unit. हाँ बच्चा ध्यान से। देन टेन सेंटीमीटर रेडियस है, <coughs> चलो रेडियस भी ले लेते हैं। ऐसा स्फीयर मान लीजिए, यहाँ एक चार्ज है, इसका फ्लक्स है और इसकी रेडियस हमें दे रखा है। If the radius of the Gaussian surface were double, how much flux would pass through the surface? अब आप देखिए, मैं इसको बड़ा कर दूं, रेडियस डबल कर दूं, मतलब मैं रेडियस ऐसा कर दूं, अगर डबल हो गया टू are तो क्या फर्क पड़ता है? नहीं फर्क पड़ेगा, नो चेंज। क्यों? वाई? क्योंकि फ्लक्स का फॉर्मूला है क्यू अपॉन में एप्सिलॉन नॉट। कितने सिग्मा है, कितने चार्जेस अंदर अवेलेबल है, हमने तो उसको नहीं छेड़ा, वो तो हमारा क्यू ही है, तो चेंज होने वाला नहीं है, इसलिए पहले का आंसर क्या आएगा, there will be no change. What is the value of the point charge? Negative हमको दे रखा है, तो phi is equal to Q upon epsilon naught. लो भाई साहब ये चाहिए, सो क्यू बराबर phi into epsilon naught. Phi आपके पास में था टेन पावर माइनस थ्री और epsilon naught nine into ten power minus में ट्वेल्व, तो ये हुआ माइनस में nine into ten power minus में पंद्रह कूलम, खत्म। है ना आसान? physics बहुत आसान है बच्चा, प्यार करने की आवश्यकता है बस। तो 45 मिनट ऑलमोस्ट हमने लिया और ये सवाल हमने आपको एक एक करके सिखा दिया बच्चा। उम्मीद करता हूँ कि आप इन्हें अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे और physics को ढंग से सीखेंगे, कॉन्सेप्ट को अच्छे से सीखेंगे, ये वादा करिए, रटेंगे नहीं बच्चा। किसी भी ईयर के बच्चे ये देख रहे हैं वीडियो, आप सबसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर बहुत सारे अमेजिंग physics के कंटेंट हैं, आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अगर आप इन वीडियो लेक्चर्स को देख करके नोट्स बनाएंगे तो आपको physics के साथ इश्क मोहब्बत हो जाएगा। आप मुझे इंस्टाग्राम sachin sir physics या फिर Satvik thought S A T V I K T H O U G H T पर भी मुझे सुन सकते हैं, मुझे देख सकते हैं। कुछ भी समस्या बच्चा तो मैं वहां पर आपसे मिलूंगा। साथ ही आप हमारे क्रैश कोर्स, किसी भी ईयर के बच्चा पार्टी हो आप, तो इस नंबर पर Call करके अभी आप हमारे क्रैश कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं और मुझसे लाइव पढ़ सकते हैं। बाकी चैनल आपका है बच्चा, हमेशा आप ही का रहेगा, अपना प्यार जरूर दीजिएगा। मिलता हूँ आप लोगों से अगली क्लास में। तब तक खुश रहें, मुस्कुराते रहें, मुस्कुराहट के साथ physics पढ़ते रहें। Till then do whatever you want to do man, but don't trouble your mom. And हाँ, लेक्चर 2 कितना जल्दी आप चाहते हो वो आपके प्यार पर डिपेंड करेगा। आई एम एक्सपेक्टिंग बच्चा मोर देन 1000 Bachha party का लाइक एंड एटलीस्ट 100 कमेंट्स फटाफट। तो जल्दी से मैं चैप्टर 2 रिकॉर्ड करके आपके सामने रख दूंगा। जल्दी से अपना प्यार दीजिए, 1000 लाइक्स एंड 100 कमेंट्स। देखते हैं कितने बच्चे अपना प्यार शेयर करते हैं। Love you all, take care, bye bye, जय हिंद।